Study With Me.
Hello guys and welcome back on our channel Study With Me. और लास्ट वीडियो में सेकंड चैप्टर के बारे में पढ़ा था जो कि कंप्लीट हो चुका था, और आज है चैप्टर नंबर थर्ड जो कि व्यवहारवाद, बिहेवियरलिज्म। व्यवहारवाद का आशय है, मतलब व्यवहारवाद क्या है वो देखेंगे कि व्यवहारवाद का आशय है कि द्वितीय महायुद्ध के बाद परंपरागत राजनीति विज्ञान के विरोध में एक बहुत बड़ी क्रांति प्रारंभ हो गई जिसने सभी समाज विज्ञानों को प्रभावित किया और इसी क्रांति को व्यवहारवाद का नाम दिया गया है। आई थिंक आपको समझ में आ गया होगा। देखिए उसके बाद में जो भी बड़े-बड़े विज्ञान थे उन्होंने अपने अनुसार और व्यवहारवाद को प्रकट किया है, उसका आशय बताया है, उसका मतलब बताया है। तो उसी में से एक है डेविड ईस्टन का कहना है कि व्यवहारवाद वास्तविक व्यक्ति पर अपना समस्त ध्यान केंद्रित करता है। मतलब व्यवहारवाद जो वास्तविक व्यक्ति होता है उसी पर अपना समस्त ध्यान केंद्रित करता है। उसके बाद देखते हैं कि व्यवहारवाद का उदय कैसे हुआ और इसके विकास के क्या-क्या कारण थे। तो फिर देखिए पहला है परंपरागत अध्ययन पद्धतियों के प्रति असंतोष। बीसवीं शताब्दी के प्रारंभ में अनेक राजनीति शास्त्रियों को परंपरागत राजनीति शास्त्र की अध्ययन से निराशा हुई। राजवैज्ञानिकों ने सेकंड राजवैज्ञानिकों ने परंपरागत अध्ययन पद्धतियों के प्रति बढ़ते हुए असंतोष के कुछ प्रमुख कारण बताए थे। जैसे देखिए प्रथम असंतोष, और हाँ प्रथम असंतोष है कि राजनीति शास्त्रियों ने देखा कि शासन के नीति निर्माण एवं उसके निर्धारण के स्तर पर राजनीतिज्ञों एवं राजनेताओं को सम्मानजनक स्थान दिया जाता था, लेकिन लेकिन उनके जब ज्ञान और कौशल के और अनुभव की आशा उम्मीद की गई थी तब उनको निराशा प्राप्त हुई और असंतोष प्राप्त हुआ। ठीक है, पहला असंतोष हो चुका है और अब द्वितीय असंतोष। द्वितीय असंतोष के अंदर राजवैज्ञानिकों ने इसमें यह अनुभव किया गया कि सैद्धांतिक पक्ष पर अधिक बल दिया जा रहा था जो कि विश्वास करने योग्य बिल्कुल नहीं हो सकता है। इसके साथ ही सिद्धांतिक पक्ष मतलब सिद्धांत के पक्ष तथा शासन प्रक्रिया में विषमता को पाया गया जो कि असंतोष का कारण था। ठीक है, और अब है तृतीय असंतोष। दो महायुद्धों के बीच में, दो महायुद्धों के बीच के काल में फांसीवाद, नाजीवाद, प्रजातिवाद एवं एकाधिकार प्रवृत्तियों के उदय, विकास एवं लोकप्रियता के कारणों के विश्वसनीय तर्क परंपरागत प्रकृति में संभव नहीं थे। ठीक है, उसके बाद है चतुर्थ असंतोष। राजविज्ञान के निरंतर विकास एवं लोकप्रियता के बाद भी विषय की अध्ययन पद्धति जो कि वर्णनात्मक शैली की थी उसको अपर्याप्त माना गया। आप वापस से सारे पॉइंट्स जो मैंने बोले उनको वापस से एक बार ठीक तरीके से सुनना, उनको वापस से रीड करना, आपको इजीली समझ में आ जाएंगे। और रट्टा मत ना मार के इसको जितना हो सके आप समझ कर, अंडरस्टैंडिंग करके इसको आप याद करने की कोशिश करें। ठीक है, सेकंड पॉइंट है कि अन्य सामाजिक विज्ञानों से प्रेरणा। असंतोष का कंप्लीट हो चुका है, उसके बाद में अन्य सामाजिक विज्ञानों से प्रेरणा। रॉबर्ट डहल ने लिखा है कि व्यवहारवाद एक ऐसा आंदोलन है जिसका उद्देश्य राजनीतिक अध्ययन को आधुनिक मनोवैज्ञानिक, समाजशास्त्र और अर्थशास्त्र में विकसित सिद्धांतों, पद्धतियों, खोजों और दृष्टिकोण के संपर्क में लाना है। जो थर्ड टॉपिक है, जो थर्ड पॉइंट है, वो है द्वितीय विश्व युद्ध का प्रभाव। थर्ड पॉइंट है द्वितीय विश्व युद्ध का प्रभाव, कि द्वितीय विश्व युद्ध का क्या प्रभाव पड़ा। द्वितीय महायुद्ध ने व्यवहारवाद को गति प्रदान की। युद्ध की घटनाओं ने राजनीति शास्त्र को मन में रा, सॉरी राजनीतिक शास्त्र के मन में यह बात बैठा दी कि राजनीतिक जीवन की जटिलताओं को पूरी तरह से समझने के लिए उनकी संस्थाओं के अध्ययन की सीमा से आगे बढ़कर उनकी संस्थाओं में कार्य करने वाले व्यक्तियों के व्यवहार का अध्ययन करना होगा। ठीक है, इसको वापस से आप रीड कीजिएगा, थोड़ा अटपटा पॉइंट है बट आपको समझ में आ जाएगा। और जो नेक्स्ट टॉपिक है वो है व्यवहारवाद का विकास, कि व्यवहारवाद का विकास कैसे हुआ। इसका जो प्रारंभ है वो 1908 में ग्राहम वालस की ह्यूमन नेचर इन पॉलिटिक्स और ए एफ बेंटले की द प्रोसेस ऑफ गवर्नमेंट पुस्तकों से हुआ है। ठीक है, इसका विकास व्यवहारवाद का जो है वो इन किताबों से हुआ है हुआ, और आप ये किताबें जरूर याद कीजिएगा। वालस ने राजनीति के अध्ययनकर्ताओं द्वारा संस्थाओं का वालस ने राजनीति के अध्ययनकर्ताओं द्वारा संस्थाओं का विश्लेषण करने तथा मानव का विश्लेषण करने के बचने के पक्ष में असंतोष व्यक्त किया है। इसके बाद 1925 में प्रकाशित चार्ल्स मेरियम की रचना न्यू एस्पेक्ट्स ऑफ पॉलिटिक्स को व्यवहारवाद की दिशा में एक महत्वपूर्ण चरण कहा जा सकता है। ठीक है, ओके, नेक्स्ट है व्यवहारवाद का स्वरूप और मूल मान्यताएं। कहीं कुछ प्रॉब्लम हो तो बता देना आप कमेंट बॉक्स में। व्यवहारवाद आज बहुत अधिक प्रचलित और व्यापक हो गया है। व्यवहारवाद आज बहुत ही अधिक फेमस, प्रचलित, फेमस और व्यापक बहुत ही बड़ा हो गया है, किंतु कुछ विद्वानों के अर्थ में इसके संबंध में अलग-अलग है। कुछ विद्वान के अनुसार ये केवल मनोदशा या मनोवृत्ति है, लेकिन कुछ विचारकों की दृष्टि में इसके अपने निश्चित विचार, सिद्धांत और कार्यविधियाँ हैं। किर्क पैट्रिक ने व्यवहारवाद के स्वरूप का स्पष्टता और विशदता के साथ विवेचन किया है। इसके अनुसार व्यवहारवाद की चार प्रमुख विशेषताएं हैं। कौन-कौन सी है देखिए। फर्स्ट, फर्स्ट, फर्स्ट विशेषता है कि राजनीतिक अध्ययन और शोध कार्य में विश्लेषण की मौलिक इकाई संस्थाएं न होकर व्यक्ति होना चाहिए। फर्स्ट है कि राजनीतिक अध्ययन और शोध कार्य में विश्लेषण की मौलिक इकाई संस्थाएं नहीं बल्कि एक व्यक्ति होना चाहिए। राज सेकंड है राजनीति की अन्य सामाजिक विज्ञान के साथ एकता पर बल देता है। राजनीति की अन्य सामाजिक विज्ञान के साथ एकता पर बल देता है। ठीक है, और उसका थर्ड पॉइंट है कि किर्कपैट्रिक का कहना है कि जहाँ तक कि संभव हो सांख्यिकी या परिणात्मक सूत्रीकरणों का उपयोग किया जाना चाहिए। ठीक है, फोर्थ पॉइंट है यह राजनीतिक विज्ञान के लक्षण को एक व्यवस्थित और आधुनिक सिद्धांत के रूप में परिभाषित करता है। व्यवहारवाद का अधिकार डेविड ईस्टन को कहा जा सकता है। उसने अपने लेख the current meaning of behaviouralism में व्यवहारवाद का सॉरी व्यवहारवाद को निम्न प्रकार से प्रस्तुत किया है। देखिए किस प्रकार है। फर्स्ट है नियमन। व्यवहारवादी मानते हैं कि राजनीतिक व्यवहार में सामान्य तत्व ढूंढे जा सकते हैं और उन तत्वों को राजनीतिक व्यवहार के सिद्धांतों के रूप में व्यक्त किया जा सकता है।
ठीक है, सेकंड पॉइंट है सत्यापन। मानवीय व्यवहार के सत्यापन को एक तरीके से वेरिफिकेशन भी कह सकते हैं। मानवीय व्यवहार के संबंध में एकत्रित की गई सामग्री को दोबारा जांचना और उनकी पुष्टि करने की क्रिया को सत्यापन कहा जाता है। ठीक है, मानवीय व्यवहार के संबंध में एकत्रित जो भी अपने सामग्री की थी उसको दोबारा से चेक करने को ही सत्यापन कहा जाता है। तकनीकी प्रयोग। तकनीकी प्रयोग में मानवीय व्यवहारवाद का मानवीय व्यवहार का सॉरी मानवीय व्यवहार का पर्यवेक्षण करने और स्वयं अध्ययनकर्ता द्वारा उन्हें सावधानी से शुद्ध एवं परीक्षित किए जाने की आवश्यकता होती है। मानवीय व्यवहार का विश्लेषण कर परिणामों को अंकित करने के लिए कठोर शुद्धिकरण के साधनों को अपनाया जाना चाहिए। ठीक है, फोर्थ है परिमाणीकरण। विवरण तथा आधार सामग्री को लेखबद्ध करने तथा उसमें स्पष्टता लाने के लिए मापन और परिमाणीकरण किया जाना चाहिए। विवरण तथा आधार सामग्री को लेखबद्ध करने तथा उसे स्पष्टता लाने के लिए ही मापन और परिमाणीकरण किया जाना चाहिए। फिफ्थ है मूल्य निर्धारण एवं आदर्श निर्माण। अपनाए गए मूल्य व आदर्शों को अध्ययनकर्ता के मूल्य व आदर्शों से अलग रखा जाना चाहिए और सामान्य मूल्य व आदर्श अध्ययनकर्ता के मूल्य व आदर्शों से अप्रभावित रहने चाहिए। सिक्स्थ पॉइंट है व्यवस्थिबद्धीकरण। व्यवस्थाबद्धीकरण। सिद्धांत एवं अनुसंधान को संबंध और क्रमबद्ध ज्ञान के दो एक ऐसे भाग है जो परस्पर एक दूसरे के साथ गूंथे हुए हैं। सिद्धांत से अशिक्षित अनुसंधान निरर्थक हो सकता है और आंकड़ों से असमर्थित सिद्धांत निरर्थक रहेगा। सेवन पॉइंट है विशुद्ध ज्ञान। ज्ञान का प्रयोग वैज्ञानिक का भी उतना ही अंग है जितना कि सिद्धांत्मक बोध का है। और फाइनल पॉइंट है समग्रता। व्यवहारवादियों की एक प्रमुख मान्यता यह है कि समस्त मानव व्यवहार एक ही पूर्ण इकाई है और उसका अध्ययन रखना, उसका अध्ययन खंडों में नहीं होना चाहिए। ठीक है, इसी कारण विभिन्न समाज विज्ञान परस्पर अत्यंत समीप है। जो नेक्स्ट टॉपिक है व्यवहारवाद की आलोचना, वो अपन नेक्स्ट video में लेंगे। मैं जानता हूँ यार गाइस, I know कि video थोड़ी लेंथी हो चुकी है, बट सॉरी फॉर this. और अपन नेक्स्ट video में मिलेंगे, उसके अंदर व्यवहारवाद की आलोचना है और नेक्स्ट video के अंदर ये चैप्टर कंप्लीट हो जाएगा। तब तक के लिए good bye, stay home and.